नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे आज के वीडियो में बात करूंगे पुर्सों के बाई आक का फड़कने का क्या मतलब है और मैंने इससे पहले दो वीडियो बना रखी है इस तरीके दाई आक का फड़कने का क्या अर्थ है और बाई आक फड़कने क क्या मतलब है अगर आपको वो वीडियो देखनी है तो आप मेरे description box में क्लिक करिएगा वहां से आपको link मिल जाएगी समत्रिक सास्त के अनिसार हम मनुश का शरी अत्यन समवेदन सीन माना गया है और ये समय समय पर भविश्च में होने वाली गटना का संकेत भी देता रहता है तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कीजएगा और वीडियो को सेर कीजएगा तो आईए जानते हैं पुर्सों का बाई आग फड़कने का क्या मतलब है पुर्सों के बाई आग का फड़कना समत्रिक सास के अनुसार अत्यंत अशुब माना गया है यदि आपकी बाई आग लगातार फड़क रही है साथी साथ आपकी बाई भोव भी फड़क रही है तो ये भविश में आपकी किसी दुष्मंत से लडाई हो सकती है या फेर आपके दुष्मंत से और ज़्यादा दुष्मनी बढ़ जाएगे दोस्तो अगर बाई आपका उपर का हिस्सा पड़कता है दैट में नापके उपर का हिस्सा तो समद्रिक सास्त के अनुसार भविश में आपके साथ अनुहूनी घटने का संतेत देता है समद्रिक सास्त के अनुसार पूर्शों के बाई आग का निचला हिस्सा भी फड़कता है तो ये अत्यन्त अर्शू माना जाता है ऐसा माना जाता है भविश में आपको किसी के सामने सरमिंदा होना पर सकता है अगर आपका बाई आपका उपर का हिस्सा दाट में कान के पास वाला फड़कता है तो इसका अर्थ है आपके स्वास भी बिगड़ेगा भविश में दोस्तो अगर बाई आग का निचला हिस्सा चोकी बीच में होता है तो वो आपको बविश में धन की हानी हो सकती है कुल मिलाके पुर्सों के बाई आग का फड़कना असुब ही माना गया है सामत्रिक सास्त में चली जानते हैं विक्यान के अनिसार आगों का फड़कना का क्या मतलब होता है विक्यान के अनिसार मनुष के आखों का फड़कना व्यक्तित के जीवन का आमप्रिकिया है विग्यान के अनुसार जब हम किसी स्ट्रेस में होते हैं या फिर कम रोशनी में बढ़ाई करते हैं या फिर फूरी नीद नहीं लेते तो हमारी आग फड़कने लगते है विग्यान का मानना है मनुष के आगों का फड़कना व्यक्ति के जीवन की आम प्रकिया है यही जब कि समुद्रिक सास की माने तो मनुष के आगों का फड़कना भविश में होने वाली कई घटनाओं का संकेत देती है कुछ घटनाएं जो की सुब हो सकती है और कुछ घटनाएं असुब होने का संकेत देती है तो friends I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को watch करने के लिए thank you